नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल amazingeducationnews में। दोस्तों, मार्च का महीना चल रहा है और त्योहारों का आगमन भी हो चुका है। हर साल की तरह इस बार भी सरकार के द्वारा सभी को कुछ ना कुछ बोनस जरूर दिया जाता है, लेकिन इस बार फिर से संविदा कर्मचारी, चाहे वो अनुदेशक हो, शिक्षा मित्र हो, रोजगार सेवक हो, होमगार्ड हो या मदरसा शिक्षक हो, सभी को निराशा ही हाथ लगी है। अगर हम पीछे तक का इतिहास उठाकर देखें तो ये बात बिल्कुल साफ हो जाती है कि होली, दिवाली, ईद, कोई भी बड़ा त्योहार हो, आज तक कभी भी संविदा कर्मचारियों को बोनस या तोहफा नहीं दिया गया है। यहां तक कि कभी-कभी तो ऐसा लगता है जैसे किसी की भी नजर इन पर पड़ती ही नहीं है। तो क्या संविदा कर्मचारियों को त्योहार मनाने का हक नहीं है? क्या सरकार को शिक्षा मित्र, अनुदेशक और सभी संविदा कर्मचारियों को इतने बड़े-बड़े त्योहारों पर बोनस और दूसरे तरीके के तोहफे नहीं देने चाहिए? एक तो मानदेय वैसे ही बहुत कम है, इस मानदेय में कोई भी अपना त्योहार ढंग से नहीं मना सकता है। ऐसे में अगर आप उन्हें उनकी सहायता के लिए उन्हें त्योहार पर बोनस दे देते हैं तो उनके त्योहार में खुशियां भर सकती हैं। पिछले कई सालों को देखें तो बोनस की बात तो बहुत दूर रही, इन बड़े-बड़े त्योहारों पर भी संविदा कर्मचारियों को समय से मानदेय भी नहीं मिलता है। जी हां दोस्तों, त्योहार पर भी मानदेय हाथ में नहीं आता है, यानी बोनस से खुशियां भरने की बात तो बहुत दूर रही, इतना पैसा भी नहीं होता है कि त्योहार पर बच्चों के लिए नए कपड़े और मिठाई मंगवाई जा सके। इस जॉब में सभी की हालत बहुत खराब है। एक तरफ तो महंगाई की मार है, दूसरी तरफ त्योहारों का भी कोई भी खुशी हाथ में नहीं आती है। आइए मैं आपको एक पोस्ट दिखाता हूं, एक न्यूज है वो दिखाता हूं, जिससे आपको स्थिति और भी क्लियर हो जाएगी। ये न्यूज जो है वो अनुदेशक, शिक्षा मित्र और सभी से जुड़ी हुई है। इस न्यूज को आप पूरा देखें और इस वीडियो को भी एंड तक जरूर देखें। आइए सबसे पहले हम इस न्यूज को पढ़ लेते हैं। सरकार ने मंगलवार को यूपी के इतिहास का सबसे बड़ा बजट यानी पांच लाख बारह हजार आठ सौ साठ करोड़ बा-, बहत्तर लाख पेश किया। सरकार के इस बजट में सभी के लिए कुछ ना कुछ है, लेकिन शिक्षा मित्र निराश हैं। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मित्र संघ ने शिक्षा मित्रों का मानदेय नहीं बढ़ाए जाने पर नाराजगी जताते हुए आंदोलन की चेतावनी दी है। संघ के प्रदेश मंत्री कौशल कुमार सिंह ने कहा है कि अगर 15 मार्च तक मानदेय बढ़ाने का फैसला नहीं लिया गया तो पूरे प्रदेश के शिक्षा मित्र आंदोलन करेंगे। खबरों के मुताबिक योगी सरकार प्रदेश के एक लाख सैंतीस हजार शिक्षा मित्रों का मानदेय बढ़ाकर उन्हें होली का तोहफा दे सकती है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मित्र संघ ने रविवार को राजधानी लखनऊ में बैठक बुलाई थी। बैठक में 2 वर्षों से शिक्षा मित्रों का मानदेय नहीं बढ़ाए जाने पर नाराजगी जताई गई। संघ के प्रदेश मंत्री कौशल कुमार सिंह ने कहा कि समायोजन रद्द होने के बाद से एक लाख सैंतीस हजार शिक्षा मित्रों को दस हजार रुपए मानदेय पर ही काम कर रहे हैं। सहायक अध्यापकों को हर वर्ष वेतन वृद्धि मिलती है, लेकिन बीते 2.5 सालों में शिक्षा मित्रों का मानदेय नहीं बढ़ा है। बैठक में प्रदेश सरकार को अल्टीमेटम देते हुए कहा गया है कि अगर 15 मार्च तक सरकार ने शिक्षा मित्रों के हित में कोई निर्णय नहीं लिया तो सड़कों पर आंदोलन करने के लिए वो बाध्य होंगे।
शिक्षा मित्रों के लिए बजट में कुछ ना होना उनके लिए निराशाजनक रहा है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू ने कहा कि योगी सरकार के चौथे बजट में शिक्षा मित्रों के लिए कुछ भी नहीं है, जो अत्यंत निराशाजनक है। उन्होंने कहा कि बजट में शिक्षा मित्रों के अलावा आंगनवाड़ी, रसोईया, आशा बहू, रोजगार सेवक, चौकीदार, होमगार्ड, अनुदेशक एवं मदरसा शिक्षकों के लिए भी धन का प्रावधान होना चाहिए था। यानी कि इस बजट में भी शिक्षा मित्र, अनुदेशक या कोई भी संविदा कर्मचारी हो, उनके मानदेय वृद्धि से संबंधित कोई भी चीज सरकार के द्वारा नहीं की गई है। यानी कि सभी का मानदेय अभी भी वैसा ही रहने वाला है। एक तरफ तो शिक्षा मित्रों के द्वारा इस चीज की घोषणा कर दी गई थी कि 15 मार्च तक अगर उनका मानदेय नहीं बढ़ाया जाता है तो वो आंदोलन करेंगे। फिलहाल आज 22 मार्च ऑलरेडी हो चुकी है। उनके आंदोलन की क्या रणनीति है इस पर अभी कोई भी अपडेट नहीं है, लेकिन फिर भी उनकी बात एकदम सही है। इतनी महंगाई में और इतने त्योहार जितने चल रहे हैं उसमें अपने बच्चों को सही से कोई भी जना खुशियां भी नहीं दे पा रहा है। खुशियां देने की तो बात बहुत दूर रही, सही से त्योहार मनाना भी इस समय ऐसा लगता है कि जैसे कोई त्योहार पास में आता है तो उसकी टेंशन बढ़ जाती है कि किस तरीके से खर्चे होंगे, किस तरीके से सभी चीजों को किया जाएगा और इन त्योहारों को मनाया जाएगा। वहीं हम आपको ये बात भी बिल्कुल क्लियर करके बता दे रहे हैं कि अनुदेशक मानदेय 17,000 कोर्ट केस का मामला चल रहा है। शिक्षा मित्रों के द्वारा लगातार मानदेय बढ़ाने के लिए बात कही जा रही है और हर तरीके से सरकार से एक ही गुहार लगाई जा रही है कि सरकार को संविदा कर्मचारियों के बारे में सोचना चाहिए और उन्हें जल्द से जल्द जो है वो कुछ ना कुछ उनकी झोली में ऐसा डालना चाहिए जिससे उनके जीवन में भी खुशियां आ सके और वो भी अपने त्योहार को अच्छी तरीके से मना सकें। अब यहाँ पर मैं आपको एक पोस्ट, एक ट्वीट दिखाता हूं जो संदीप शर्मा की है। उन्होंने लिखा है, क्या ये जीवन पर्यंत संविदा पर ही अपना दाम्पत्य जीवन का गुजारा करेंगे? जब सब कुछ स्थायी हो रहा है तो फिर इनके साथ भेदभाव क्यों किया जा रहा है? घंघोर महंगाई में परिवार का पालन पोषण कैसे होता है, ये तो घर के मुखिया से पूछो। अतिशीघ्र न्याय करने की कृपा करें। बिल्कुल सही बात लिखी है। घर का जो मुखिया होता है, जो परिवार को चलाता है और जिसकी जेब में पैसा आता है, उसे ही पता होता है कि वो घर के खर्चे किस तरीके से चलाएगा। आप खुद इमेजिन करके देखिए, मात्र सात हजार रुपए जब परिवार के मुखिया के हाथ में आते होंगे और उसे ये सोचकर चलना होता होगा कि मुझे पूरे महीने का खर्चा इन्हीं सात हजार रुपए से निकालना है, और उसके दिमाग में एक टेंशन और रहती होगी कि जून के महीने में कोई मानदेय नहीं मिलेगा, यानी कि जून के महीने की सेविंग भी इन्हीं में से ही करके चलनी है। प्लस अगर घर में कोई बीमार पड़ जाता है या किसी तरीके की कोई भी दुर्घटना हो जाती है तो वो भी यहीं से करना होगा। तो क्या आप बता सकते हैं, क्या आप सोच भी सकते हैं कि किस तरीके से कितनी ज्यादा टेंशन में घर का वो मुखिया अपने परिवार का भरण पोषण करता होगा? मैं तो ये कहता हूं कि ये संभव ही नहीं है किसी के द्वारा कि मात्र सात हजार रुपए में अपने परिवार का भरण पोषण कर सके। तो ये जो है स्थिति इस समय जो है बहुत ज़्यादा खराब होती चली जा रही है। और ये पोस्ट आपको दिखाने का मेरा रीज़न यही था कि आप इस चीज़ को समझ सकें कि किस तरीके से आ, सभी जो है अनुदेशक हो चाहे शिक्षा मित्र हो, इस समय दस हजार सात हजार पे काम कर रहे हैं। और दूसरे अगर संविदा कर्मचारियों की हम बात करें तो उनकी स्थिति भी अत्यंत दयनीय है और सभी को इस समय सरकार से एक ही उम्मीद है कि सरकार जल्द से जल्द उनकी झोली में बहुत सारी खुशियों को डालेगी, क्योंकि आ, सरकार के द्वारा ही सभी का संचालन किया जाता है और ये सरकार की पूरी जिम्मेदारी बनती है कि उनके उसमें अगर कोई भी जना परेशान है तो आप उनकी चीजों को देखें। अगर किसी भी संविदा कर्मचारी के द्वारा कोई भी गलती हो गई है तो आप उन्हें अपने बड़प्पन को समझ के उनको माफ करें और उनके आगे आने वाले भविष्य को सुरक्षित करते हुए, उनके बच्चों को भविष्य को सुरक्षित करते हुए इस चीज को सोचें। और होली, दीपावली, ईद, दशहरा इन जैसे बड़े त्योहारों पे जिस तरीके से बाकी कर्मचारियों के लिए भी बोनस आता है और भी सुविधाएं दी जाती हैं, इस तरीके से संविदा कर्मचारी चाहे वो अनुदेशक, शिक्षा मित्र या कोई भी हो, उन सभी को भी इतने बड़े-बड़े त्योहारों पे सरकार के द्वारा कुछ ना कुछ, चाहे वो बोनस हो या कुछ भी हो, ऐसा कुछ मिलना चाहिए ताकि वो भी अपने परिवार का बहुत अच्छे से भरण पोषण कर सकें और उनके परिवार में भी खुशियां आ सकें। अगर आप मेरी बात से सहमत हैं और आपको लगता है कि मैंने बिल्कुल सही कहा है तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि ये वीडियो सभी तक पहुंचे और सभी को स्थिति का पता भी चल सके। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें और इस वीडियो को भी लाइक शेयर कर दें। Thank you.